हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं teat obstruction की सर्जरी का एक बेहतरीन केस आपके साथ शेयर करने वाला हूं, जो पाकिस्तान से डॉक्टर असलम कमाल एक बहुत ही एक्सपीरियंस वेटनरियन हैं, उनके द्वारा मेरे पास शेयर किया गया है। मुझे पूरा विश्वास है कि ये केस आप लोगों को फील्ड में teat obstruction की सर्जरी करने में मदद ज़रूर करेगा। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ डॉक्टर असलम कमाल साहब के पास, वो किस तरह से इस केस को डायग्नोज करते हैं और किस तरह से इसकी सर्जरी की अप्रोच बताते हैं, आप उन्हीं के शब्दों में डिटेल में सुनिए।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। ये मेरे पास सुबह एक कंप्लेंट आई थी इस भैंस की। मालिक का कहना था कि आज दो टाइम हो गए हैं इसका दूध नहीं निकला, कल शाम को भी नहीं निकला, सुबह भी नहीं निकला। तो मैंने आके देखा इसको, इसको मैंने एनेस्थीसिया दिया था वन सीसी इंट्रामस्कुलर ताकि ये आराम से काम कर सकूँ। दस मिनट बाद ये जो एनेस्थीसिया काम कर गया था, डिजीनेस आ गई थी इसमें। तो मैंने इसकी टांगें बंधवा के तो इसको एंटीसेप्टिक से, डेटॉल वाले पानी से इसकी सफाई की है और साफ़ कर रहा हूँ अच्छी तरह ताकि कोई सकार वगैरह ऊपर ना रह जाए। और ये मैं दो किस्म के औज़ार इसमें इस्तेमाल करने पड़े हैं क्योंकि टीट ओरिफिस नज़र नहीं आ रहा कि टीट ओरिफिस है कहाँ, क्योंकि वो ज़ख़म ऐसा हुआ है, पता नहीं पाँव के नीचे आया हुआ है या कोई इसको कोई कैंकर वगैरह लगा है। तो अब देख रहा हूँ कि टीट ओरिफिस कहाँ है। ये मैं एक नाइफ़ है जो दोनों तरफ से ब्लंट है, उससे मैं पहले तलाश करूँगा कि टीट ओरिफिस कहाँ है, क्योंकि अगर मैं वो तेज़ ब्लेड इस्तेमाल करूँगा तो वो कहीं भी से भी वो अंदर जा सकता है। तो ये अगर कहीं से भी अंदर चला जाए तो वो असल जगह पे अगर सुराख नहीं होगा तो दूध अपने आप नहीं आएगा। ये देखें, मैं अब तलाश किया, मैंने दो एक मैंने दो एक एक दो जगह देखा है, असल जगह पे ये मेरा ब्लंट नाइफ़ चला गया, उसने बता दिया कि यहाँ इसका ओरिफिस है। अब मैं जो ये मेरा दूसरा है जिससे एक्चुअल मैं ऑपरेट करता हूँ, एक इसकी साइड इस नाइफ़ की जो है ना वो शार्प है और एक ब्लंट है। अंदर एंटर करते हुए मोस्टली ट्राई होती है कि जो ब्लंट साइड है ना अंदर एंटर हुए उससे ऊपर वज़न पड़े ताकि उसका शार्प साइड जो है ना वो कट लगाती हुई अंदर ना जाए, क्योंकि व्यापारी को अगर नज़र आ जाए कट लगा हुआ है तो वो चीज़ का रेट ख़राब हो जाता है। ये तो वैसे ही ज़ख्मी हुआ हुआ है, मेरे पास आते हैं केस जो बाहर से बिल्कुल ठीक लगते हैं, उनका ओरिफिस ठीक लगता है, तो उनको बचा के अंदर करना पड़ता है। ये अंदर एंटर किया और ये कोशिश होती है जो ओरिफिस है, ये जो नाइफ़ है इसकी नेक के नीचे, नेक के ऊपर टीट का ओरिफिस आ जाए ताकि कट ना लगे। अंदर कट लगाए एक उस तरफ, एक 180 डिग्री पे दूसरी तरफ कट लगाए।
और बाहर से कोशिश की जाती है कि बाहर से कट नज़र ना आए। ये मैंने देखा है कि लोग ग्यारह नंबर या सोलह नंबर से ऑपरेट करते हैं तो वो कट बाहर भी लग जाता है। तो मैं समझता हूँ इससे बहुत अच्छा होता है। ये देख लें अब इंशाल्लाह पाँच सात दस दिन में ये ओरिजिनल हालत में आ जाएगा। अल्लाह हाफिज़।
तो देखा आपने कितना बेहतरीन कमाल साहब ने सर्जरी की, एक ड्रॉप ब्लड का भी नहीं आया और उन्होंने teat obstruction को कट कर दिया। तो ये उनके एक्सपीरियंस का कमाल है। अगर आप भी प्रैक्टिस करते हैं फील्ड कंडीशन में और इन इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं तो आपको भी मैं श्योर हूँ कि ऐसे केसेस सॉल्व करने में ज़रूर मदद मिलेगी। एक चीज़ मैं और कहूँगा, जैसा कि इसमें आप देख रहे थे कि टीट का जो टिप था वो इंजर्ड था, तो वहाँ की इंजरी जब हो जाती है तो जनरली हीलिंग नहीं होती है, तो बार बार वहाँ इंजरी होती है। तो यहाँ पे अगर आप कुछ ह्यूमन में जो ऑइंटमेंट्स आते हैं म्यूपिरोसिन का और साथ ही साथ हाइड्रोकॉर्टिसोन का, उन दोनों का मिक्स करके अगर इस्तेमाल करेंगे तो जो अल्सरेट हुआ है वो वाला पार्ट हील होना शुरू हो जाता है और फर्दर दोबारा से ब्लॉकेज नहीं होता है। हालांकि यहाँ पे जो सर्जरी की गई है वो बहुत ही बेहतरीन की गई है, तो आपको अंदर से ब्लॉक होने के चांसेस बिल्कुल नहीं हैं, लेकिन बाहर का जो अल्सरेटेड पार्ट है उसको हील करने के लिए आप मेरे द्वारा बताए हुए ऑइंटमेंट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलते चलते मैं डॉक्टर असलम कमाल साहब को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा, जो उन्होंने अपने एक्सपीरियंस और केस को हमारे साथ शेयर किया, जिसको मैं आपके साथ साझा कर पा रहा हूँ। साथ ही साथ मैं आप लोगों का भी धन्यवाद करूँगा, क्योंकि आप लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है और आप लोग हमेशा मुझे इंस्पायर करते रहते हैं ताकि मैं आप लोगों के लिए वेटनरी प्रैक्टिस से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहूं और अपलोड करता रहूं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार।